लबश्कार में हुं प्रहमों तक्तुतु अपसागर एक्सप्रेस ने उत्का खासकारी गर्म देखरा राज निती का रोज नामचा 2018 के विधान सवाचुना में ये एक बात बिल्कुल जाहिर थी ये जनका और भालती जन्ता पार्टी आरोग भी लगाती थी ये लग कॉंगरेस की सरकार बने तो प्रदेश से मानों बिजली चली गई आज लोक सवाचुना में कॉंगरेस की जिस जबचरत अंदाज में पराज सब्सक्राइब कर दिया है लारा राकिश सिंग्ल प्रदेश सद्यक्ष हैं वो भी आज बिजली के मुद्धे पर बोले हैं 47 डिग्री टेंपरेचर है जनता परेशान हो रही है सरकार को जबाब देना पड़ेगा कमलात आगे आए हैं उज्जा मंत्री में भी सपाई दिये तवाम अधिकारी बोले हैं इस खास कबर में देखिए किस अंदाज में बिजली के बुद्धे पर सरकाल गिर रही है तो देख यह साखर एक्षप्रेस ने उसकी ए खास रेपोर्ट आपा बहुत गमी लग लई है तो बेटा में क्या कर सकता हूँ इसमें एक काम करो पंदरा में ट्रुकते हैं लाइट आगई तो ठीक वरना छट पे चलते हैं इससे पधन ठीक और तो राजनीती में लोक सवा में मिलिहार के बाद जहां मत्दपदेस की सरकार खाजाने खाली होने की वांद झेल रही है उपर से कसानों की नाराजगी के बाद अब बिजली का मुद्दा कमलात की सरकार को परिशान कर रहा है इस मामले में नेता प्रतिपक्ष गुपाल भार्गप ने बिजली के मुद्दे पर सरकार को घिरा है उनका कहना है कि मद्दपरेश सर पिलस पावर सेंटर है यह सरकार इस भीशन गर्मी में बिजली कटोदी कर आम जनता को परिशान कर रही है भार्गप ऐसा कोई भी मौका नहीं चूकते जिसमें वो सरकार को मुद्दो में न घेरे गुबाल भारगव का कहना है कि अगर सरकार को कर्मचारी असायोग कर रहे हैं तो ऐसी इस्तिती में अराजकता है सरकार को एक मिनिट भी कुर्थी पर बैठने का अधिकार नहीं यह तरक के सरकार का हास्ट्यास्ति इसका आर्थी है कि सरकार की कोई पकड़ अपने करवचारी यह वे रहने हैं और नहीं बची है और इस कारण से एक मनेट भी अवी सरकार प्रभाव मनी रहा है और तत्काल अपना पद शोड़ इस्तिफा दे और अपना घर बैठ है भारगों के इस बियान के बाद सरकार भी फ्रंट पर आई है खबर है कि सूबे के मुख मंत्री कमलात ने भी अधिकारियों को चेताती हुँ कहा है कि बिजली की समस्या तत्काल भो हल करें जबकि सरकार के उजय मनति प्रियवरत्सीन भी सामने आए है उनका कहना है कि प्रदेश में कोई बिजली कटोती नहीं हो रही है वो तो पक्षियों या अनकारणों से फाल्ट हो रहे है इस बजय से बिजली जा रही है देखे बिजली की कटोती तो होनी रही है अगर कहीं फाल्ट हो रहा है या ट्रिपिंग हो रही है तो बे वजह से सब को जानते हुए भी कुछ लोग इसको राजनेतिक मुद्दा बनाने का प्रियास कर रहे है कबूतर के बैटने से, बर्ड फॉल्ट होने से, कंड़क्टर में तार्ट एक दूसरे से टकराने से या कहीं पे कोई फॉल्ट होता है उसको हमारा विवाग ततकार ठीक कर रहे है 10-15 मिनिट के लिए बिजली जाती है, वो लोग विवाग कामला जाता है, उसको ठीक करता है और बिजली की व्यवस्ता वापिस से जमाता है हमारे बिजली मेहक में के आधिकारी उसे 15 मिनिट में ठीक कर रहे है अब मंतरी प्रियबरत सींग को यह कौन समझाए क्या सिबरास सरकार में कबूतर या पक्छी नहीं थे, क्या कबूतर भाजपा की मदद करते थे या आपके बिरोद में अब कबूतरों ने मोचा खोल दिया है अब सरकार को लगता है कि यह साजे से जिसमें सरकार को बतनाम किया जा रहा है अगर वो ये कहते हैं कि उनकी सरकार रहते हुए भारती जनता पाइटी के समर्थक अधिकारी कटोधी बिजली की कर रहे हैं तो दुर्भाग गया है इसकी समिक्षा सुरू हो चुकी है और आपको भी मालूम है कि ये जानदूज का प्लानिंग के साथ जो है बद्देश सरकार को बदनाम करने के लिए कुछ लोग ऐसे थे जो 15-15 बरसों से एक जगह बैठे थे या कहीं से बिठाये गए थे उनकी मानसिक्ता से वो उपर नहीं निकल पाए और वो सरकार को बदनाम कराने के विजली की कटोधी बिजली कटोती पर घरती सरकार को यह बताने की लिए काफी है MP पावर मैनेजमेंट में MP में बिजली प्रदेश में पावर सर पिलस में है और सरकार भी इस बात को अच्छी तरह से समस्ते है बहराद प्रदेश की जनता परेशान है इस भीशड गर्मी में जहाँ टेंपरेचर 46 के पार है आप जनता दूआ करने लगी है कि लाइट ना जाए खुद अधिकारी भी मान रहे हैं कि हाँ बिजली की तकनी की गड़बड़ियों से फाल्ट बन रहे हैं जो जल ठीक हो जाए लेकिन इन तमाम चीजों की बीच में यह तह है कि प्रदेश में बिजली की समस्यान खड़ी हुई है जनता और भाजपा की यह बियान बाजी अगर कांग्रेस आई तो मानो बिजली गई यह सही साबित होता दिख रहा है ऐसे ने अगर सरकार नहीं चेती तो लोक सबा के बाद उसे आने वाले नगरी निकाय के चुनाओं में जबरतस बिरूत का सामना करना पड़ेगा नफीस खान के साथ राहुल राजपूत सागर एक्सप्रेज निव सागर झाल अगर एक्सप्रेश नियूज के वीडियो अगर आपक तो लोक साथ रहा है आप यूटूब पे देख रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब कीजिए और अगर यही वीडियो आप फेस्बुक पे देख रहे हैं तो उन्हें लाइक कीजिए और अगर आप कमेंट लिखना चाहते तो कमेंट भी लिखिए और आपका दिन शोभो मंगल मैं हो यही हम ईश्वर स प्रादना करते हैं नमस्कार